चीन के साथ सीमा विवाद के बीच चीन की नई चालबाजी आय साथ ने चीन ने बॉर्डर पर कई मिसाल तैनात किया बाराचीन गतिरोत की बीच बोले आर्मी चीफ नर्वणे पूर्वी लद्दाक में चीन सीमा पर एहम मोर्चे पर हमारे जबान मजबूती के साथ नठे हो गए आर्मी चीफ नर्वणे नकार चीन पर आख मूंत कर नहीं किया जाएगा बिश्वास हमारे स्टैनिक भी तयार अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांगलादेश से आए गैर मुस्लिम शराड़तियों को मिलेगी नागरिकता सरकार ने मंगाए आवेदन ये शर्णार्थी, गुजरात, राज़स्तान, चरतीजगर, हड्याना और पंजाब के तेरस दिलों में रह रहे हैं इनका धर्ब, हिंदु सिख, जैन और बौदर है पुढे के खढक वासला में, एड्या क्यूब पासिंग आउट परेड नासेना प्रमुक करंबिर सिंग समारों में रहे चीफ-गेस्ट नेवी चीफ एड्मिरल करंबीर सिंग का खास अंदाज पूरे की नेशनल डिफेंस एकेडमी में पुश अप लगाते दिखाए दिये नेवी चीफ विदेश मंत्री एस जैशंकर ने अमेरिकी ग्रेया सचिव एंटेनिस से की मुलाकात कई एहम बुद्दों पर बनी सहमत अमेरिका का दन्यवाद पहली बार भारत ने कोरोना वाइरस को जांच के लिए अधिकारिक तोर पर समर्थन किया चीन का नाम निये बगएर कहा दुनिया के सभी देश सही होग करें पहराश्ट में बिते 24 गंटे में कोरोना के 20,740 ने के सामने आए जबकि 424 लोगों की मौत कुई रज़ानी में लॉकडाउन के दोराद दिल्ली के चार्टर कर रहे हैं लोगों की मदद रोजाना 400 से जादा लोगों तक पहुँचा रहे हैं गेरल में बिते 24 गंटे में कोरोना के 26,274 ने मामले आया सामने 194 मरीजों की बेचान डबलो एचुन अफिर थप थपाई योगी सरकार की पीच प्रदेश में तंबाकों के प्रेयों को कम करने और रोखने के लिए बैदरीन का मिला इस साल का No2Bacco Day Award कोरोना को लेकर गाजियाबाद के प्राचीन दूधेश्वर मंदिर की बड़ी पहल बिना कोरोना वैक्सिनेशन के मंदिर में नहीं मिलेगा प्रवेश एंट्री पर दिखाना होगा वैक्सिनेशन का सरकारी सर्टिफिकेट उद्रकंड में कोरोना के ग्राफ में गिरावर जारी बीते 24 गंटे में मिले 1242 संक्रमेद 52 मरीजों के मौर MP में देजी के साथ उधार रहे कोरोना के हालात 1854 ने मरीजों में संक्रमण के पूस्टी आगर मालमा में नहीं मिलाए गी मामला विजशा में दो अपते बाद सेकारी बैंक खुलते ही उमडी किसानों के भीर सोशल डिस्टेंसिंग के उड़ी धजियां राजिस्तान में कोरोना पर कंट्रोल 24 गंटे में 2649 ने पॉजिटिव के सामने आये 78 लोगों ने दम तोड़ा मुक्तमंत्री अशुक एहलग का ट्वीट प्रदेश में वैक्सीन की साड़े ग्यार लाग डूस बरबाद करने की खबर को बताये जूठा जरकर्ण में पिछले 24 गंटे में कोरोना के 687 ने मामले सामने आये 19 मरीजों की जान गई प्रालदारी राची वे अब घर बैठे होगा वैक्सिनेशन स्वास्तमंत्री ने की मोबाइल वैक्सिन वेन की शुरुआ पंजाब अर्याणा है माचल में कोरोना के मामले घटे बीते 24 गंटे में पंजाब में 3724 ने मरीजों यास के बाद बंगाल में सियासी तूफान मुखे सचूर अलपन बंदोपाध्याय का थबाला प्रदान मंत्री मोदी की बैठक में देर से पहुँचे थे बंदोपाध्याय ब्यार में देख रहा है यास की तबाही का मंजर भारी बारिश के कारंड है गए कई मकान, घर, अस्पतालों और सडकों पर भरा पानी, ट्रेनों और मसों के परिचालन में भी परिशानी जारकन में यास तूफान का दिखा असर, भारी बारिश से कई मारतों को पहुँचा नुकसान, कई पेर तूटकर गिरे वाराश्ट के ठाले में बड़ा हाथसा, पांच मंजला बिल्डिंग का गिरा स्लेव, हाथसे में साथ लोगों की मौट उलास नगर में बिल्डिंग का स्लाप गिरने से मलबे में कई लोगों की पहसे होनी की आश्रं का रहात और बचाव का का दिखा नुक्त बता जारा है ये मारत करीब 26 साल पुरानी थी, हाथसे के बाद बिल्डिंग को प्या गैसी इस गटा में बनने वाले लोगों के लिए माराश्टर सरकार ने मौट्जे का किया एलान मृतक की परिजनों को पांच-पांच लाख रुपए का मौट्जा अभियात्से के बज़स साथ ही बिपी के सीतापुर में शादी समारों में हाई टेशन तार की चपेट में आने से चार बारातियों की मौत तीन लोग गंभियर उप से चुल से अगले बारे घंटे में भारी बारिश की चेतावनी एलो एलर्ट जारी पाकिस्तान के इंदुसांसाद ने निचले सदर में पेश किया विदयाक धार्मिक अल्पसंखेकों को मिले गयर मुस्लिम के तौर पर पहचान समानता और इंसाफ मिलना सुनेशित किया जाए आज बी सिस्याई के एम बैठक आई पील 14 के भविश पक हो सकता फैसला अनजर सिल्णा ने उड़ाया सुशान सिंग्राच पूत का मजाख नाराज हुए फैंस बोले तुम्हारी बारी भी आएगी हमिता बच्चन मुंबई के अंधेरी में खरीदा अलिशान अपार्टमेंट 5184 वर्क फूट के अपार्टमेंट की कीमत 31 करोन रुपए